Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही सुंदर सा sweater design, जिसे आप किसी भी Ladies sweater, Gents sweater या Baby sweater में बना सकते हैं। फ्रंट से ये कुछ ऐसा बन के आता है और बैक साइड से कुछ ऐसा बनता है। इसमें आपको क्या करना है, फाइव के मल्टीपल के हिसाब से फंदे लेने हैं, प्लस टू फंदा extra, multiple of five plus two. इसे कैसे बनाना है आज मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक एंड शेयर कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मैंने इसमें ट्वेंटी टू फंदे लिए हैं। अब हम अपने डिज़ाइन की फर्स्ट रो बनाएंगे। फर्स्ट रो पहला फंदा स्लिप करेंगे, धागा आगे। अब यहाँ से आप अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करोगे। रिपीट पैटर्न पहले पांच फंदे स्लिप करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदे स्लिप करेंगे ऐसे, धागा पीछे और पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो तीन चार और पाँच। तो जो फर्स्ट रो का पैटर्न है इसे हम कैसे बनाएंगे, पहला फंदा एडजस्ट छोड़ के पांच फंदे स्लिप करेंगे और पांच फंदे सीधे। फिर से धागा आगे करोगे और पांच फंदे स्लिप, एक दो तीन चार पाँच, धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच। लास्ट का एडजस्ट फंदा है उसे भी आप ऐसे ही सीधा बना लोगे। तो हमारे डिजाइन की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी सेकंड रो बनाएंगे। रो सेकंड पहला फंदा स्लिप करेंगे और इस पूरी रो को आप ऐसे उल्टा उल्टा बुन लोगे। ऐसा भी सेकंड रो को पूरा यहाँ तक उल्टा उल्टा बुन लोगे। रो थ्री, रो थ्री को जैसे आपने फर्स्ट रो बनाई थी वैसे ही बनाओगे। पहला फंदा स्लिप कर लोगे, धागा आगे, पांच फंदे स्लिप, एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदे स्लिप, धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच। फिर से धागा आगे, पांच फंदे स्लिप, एक दो तीन चार पाँच, धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, एक दो तीन, चार, पाँच। लास्ट का एज स्टिच फंदा सीधा बना लेंगे। तो हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी फोर्थ रो बनाएँगे। फोर्थ रो पहला फंदा स्लिप करेंगे और इस पूरी रो को आप ऐसे ही उल्टा उल्टा बुन लोगे। पहले आप इसे यहाँ तक ऐसे ही उल्टा उल्टा बुन लोगे। जैसे हमने फ़र्स्ट रो से फोर रो तक बनाई थी, वैसे आपको फिफ्थ रो से एट रो तक ऐसे बनाना है। जैसे दो बार हमने ये निकाले हैं, वैसे ही दो बार आपको इनको दोबारा ऐसे ही निकालना है। एट्थ रो तक मैंने इसे कंप्लीट कर लिया है। इसको ऐसे हमने फोर टाइम निकालना है। दो, तीन, चार। अब यहाँ से हम अपनी नाइन्थ रो स्टार्ट करेंगे। नाइन्थ रो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। यहाँ से आप अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करोगे। रिपीट पैटर्न है दो फंदे सीधे। अब हमें क्या करना है, इन चारों लूफों को इस वाले फंदे के साथ ऐसे बुनना है। तो पहले हम यहाँ से इन चारों लूफों को ऐसे इस वाले फंदे के साथ ऐसे सीधा बुन लेंगे, ऐसे। फिर दो फंदे सीधे, फिर पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो जो नाइन्थ रो का पैटर्न है उसमें हम पहला फंदा एडजस्ट छोड़ के दो फंदे सीधे, फिर इन चारों लूफों को इस फंदे के साथ सीधे बुनेंगे, फिर दो फंदे सीधे, उसके बाद पाँच फंदे सीधे, फिर से दो फंदे पहले हम सीधे बुन लेंगे। उसके बाद इन चारों लूफों को हमने ऊपर वाले फंदे के साथ बुन लेना है ऐसे, फिर दो फंदे सीधे, फिर लास्ट के बचे सारे फंदे आपको ऐसे ही सीधे बुन लेने। लास्ट का एडजस्ट फंदा उसे भी आप सीधा बुन लोगे। तो जो हमारी नाइन्थ रो है वो कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी टेंथ रो बनाएँगे। रो टेन पहला फंदा स्लिप करोगे और इस पूरी रो को आप ऐसे ही उल्टा उल्टा बुन लोगे। ऐसे यहाँ तक आप इस टेंथ रो को कंप्लीट कर लोगे। रो अलेवन पहला फंदा स्लिप करेंगे। अब यहाँ से आप अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करोगे। रिपीट पैटर्न है पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे सीधे, धागा आगे, पाँच फंदे स्लिप, एक, दो, तीन, चार और पाँच, धागा पीछे। तो जो हमारा अलेवेंथ रो का पैटर्न है, इसे कैसे बनाएँगे? पहला फंदा एज स्टिच छोड़ के पाँच फंदे सीधे, पाँच फंदे स्लिप। फिर से हम पाँच फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे सीधे, धागा आगे, पाँच फंदे स्लिप, पाँच, धागा पीछे। लास्ट का एज स्टिच फंदा है उसे आप ऐसे सीधा बना लोगे। तो जो हमारी अलेवेंथ रो है वो कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी ट्वेल्थ रो बनाएँगे। रो ट्वेल्व पहला फंदा स्लिप करोगे और इस पूरी रो को आप ऐसे ही उल्टा उल्टा बुन लोगे। ऐसे इस रो ट्वेल्व को आप पूरा उल्टा उल्टा बुन लोगे। जैसे आपने अलेवन और ट्वेल्थ रो बनाई है वैसे ही आपको थर्टीन रो से एटीन रो तक इसे ऐसे ही बनाना है। तो आप पहले इसको यहाँ तक बना लोगे। एटीन रो तक मैंने इसे बना लिया है। इसे भी हमने एक, दो, तीन, चार, चार बार हमने इसको निकाल लिया है। तो अब अब हम रो नाइनटीन बनाएँगे। रो नाइनटीन पहला फंदा स्लिप, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। रिपीट पैटर्न पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे सीधे। उसके बाद एक, दो, दो फंदे सीधे। फिर से हम क्या करेंगे, इन चारों लूफों को ऐसे ऊपर वाले फंदे के साथ ऐसे सीधा बुन लेंगे और दो फंदे सीधे। तो जो हमारी नाइनटीन रो है इसे हम कैसे बनाएँगे? पहला फंदा एज स्टिच छोड़ के पहले सात फंदे आप सीधे बना लोगे। उसके बाद आप इन चारों लूफों को एक फंदे का सीधा बना लोगे ऊपर, उसके बाद दो फंदे सीधे, फिर से पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर दो फंदे फिर से सीधे, एक, दो, चारों लूफों को ऊपर बना लेंगे, एक, दो, दो फंदे सीधे। लास्ट का एज स्टिच फंदा है उसे भी आप सीधा बना लोगे। तो जो हमारी नाइनटीन रो है वो कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी रो ट्वेंटी बनाएँगे। रो ट्वेंटी पहला फंदा स्लिप करेंगे और इस पूरी रो को आप ऐसे ही उल्टा उल्टा बना लोगे। यहाँ तक आप इसे उल्टा बना लोगे। रो ट्वेंटी बनाने के बाद ये कुछ इस तरीके से बना है। इन्हीं ट्वेंटी रो को आपको बार बार रिपीट करना है।
जो आपका है, पहले आपका यहाँ से और यहाँ तक ये ट्वेंटी रो में बना है, फिर यहाँ से यहाँ तक आपका ये ट्वेंटी रो में और यहाँ से यहाँ तक आपका ये ट्वेंटी रो में बना हुआ है। तो जैसे जैसे आप इस वाले डिज़ाइन को ऐसे ट्वेंटी रो को आगे बनाते जाओगे तो आपका ये जो डिज़ाइन है इस तरीके से बनता जाएगा।